बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam-o-Alaikum जी, आज मैं बहुत ही मज़ेदार सी recipe लेके आई हूँ जो है dhaba style दाल फ्राई। तो ये daal channa है, ये देख सकते हैं आप। तो चलिए आइए बहुत मज़ेदार dhaba style daal channa बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दुआ करती हूँ अल्लाह पाक सबकी तमाम मुश्किलें परेशानियाँ दूर करे और सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। तो चलिए आइए बहुत मज़ेदार dhaba style दाल फ्राई बनाना शुरू करते हैं। तो जी दाल बनाने के लिए मैंने चूल्हे पर एक कढ़ाई रखी है, उसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी एक कप cooking ऑयल। तो आप इसकी जगह घी या फिर मक्खन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको मैंने बिल्कुल छोटा-छोटा काट लिया है। तो आप प्याज को चॉप भी कर सकते हैं, मैंने हाथ से ही इसको काटा है बिल्कुल, ये देख सकते हैं आप कितना छोटा-छोटा। तो प्याज को आपने ब्राउन करना है। तो मेरे पास वाइट प्याज थी, आपके पास अगर रेड वाली प्याज है तो वो ज़्यादा best है। तो प्याज को खूबसूरत सा ब्राउन कलर देना है आपने, प्याज को जलाना नहीं। तो ये देखिए जी बहुत ही प्यारा सा ये ब्राउन कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि जो प्याज है वो ज़्यादा जले ना। तो इससे पानी डालने से ये होता है प्याज जो है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, तो वो नज़र नहीं आता खाने में। और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी लहसुन अदरक का पेस्ट। तो फुल भर के आपने इसके अंदर वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करना है और इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से भूनना है आपने लहसुन अदरक के पेस्ट को। तो ये देखिए लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के मैंने अच्छे तरीके से भून लिया है। तो अब मैं इसके अंदर दो टमाटर का पेस्ट ऐड करूंगी। तो टमाटरों को मैंने थोड़ा सा पानी डाल के ब्लेंड कर लिया था, तो ये बिल्कुल फ्रेश टमाटर हैं। साथ ही इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी वन टीस्पून नमक। नमक कम ही ऐड करूंगी क्योंकि दाल को मैंने बॉयल करते वक्त नमक नमक ऐड किया था उसके अंदर वन टीस्पून। और मैंने इसके अंदर ऐड की है वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्चें। वन टीस्पून मैंने इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्चें इस्तेमाल की हैं। आपने कुटी हुई लाल मिर्चें और पिसी हुई लाल मिर्चें दोनों यूज़ करनी है। तो साथ ही इसके अंदर जाएगा हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। वन टीस्पून फुल भर के आपने इसके अंदर ऐड करना है पिसा हुआ सूखा धनिया। और इसकी अच्छे तरीके से सारे मसाले की आपने बुनाई करनी है।
तो कुटी हुई लाल मिर्चों का बहुत ही मज़े का टेस्ट आता है दाल के अंदर, आपने लाजमी ट्राई करना है ये। देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगती है दाल जब उसके अंदर थोड़ी कुटी हुई लाल मिर्चें नज़र आती हैं। तो ये देखें मसाले मसाले की मैंने अच्छे तरीके से बुनाई कर ली है। अब मैंने यहाँ पे तकरीबन हाफ़ के जी दाल ली थी जिसको मैंने भिगो दिया था रात भर। उसके बाद मैंने इसको वन टीस्पून नमक डाल के बॉईल कर लिया। तो इसका जो पानी था बॉईल करते वक्त वो मैंने ज़ाया नहीं किया, वो साथ ही मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो दाल को आपने बिल्कुल आ, मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना, घोलना नहीं है। आपने इसको इस तरह से खड़ी खड़ी रखना है, बस ये अच्छे से गली होनी चाहिए। तो दाल डाल के मैंने इसको अच्छे तरीके से भून लिया था। उसके बाद मैंने इसके अंदर ऐड किया है वन टीस्पून फुल भर के चिकन पाउडर। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक चौथाई कप मैंने इसके अंदर दही का यूज़ किया है। दही को आपने अच्छे तरीके से फेंट लेना है। तो ये जो दाल का पानी है ये बिल्कुल आपने इसके अंदर ड्राई नहीं करना। तो ये बहुत ही मज़े का लगेगा। मैंने इसीलिए इसके साथ ही दही ऐड कर दिया है। मैंने दाल को ड्राई करके नहीं भूना, ऐसे ही मैंने थोड़ी देर इसको पकाया है। तो दाल के पानी के अंदर ये जब पकती है तो बहुत ही मज़े का इसका टेस्ट आता है और साथ में अब मसाला भी इसके अंदर मिक्स हो गया जो हमने पहले भूना था। अब आपने इसको ऊपर से कवर करके छोड़ देना है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो ये देखिए जी पंद्रह मिनट हो चुके हैं। दाल जो है हमारी काफ़ी उसका जो पानी था वो ड्राई हो चुका है। हमने इसको इतना ही रखना है, बहुत ज़्यादा इसको थिक नहीं करना। तो अब यहाँ पे मैंने लिया है दो से तीन हरी मिर्चें जिनको मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है। इसके अंदर कुछ हरी मिर्चें जो थी ना वो येलो हो चुकी थी, तो हैं ये ग्रीन चिल्ली। तो ये मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला। तो ये बिल्कुल ताज़ा पिसा हुआ है, घर का पिसा हुआ गरम मसाला मैंने इसके अंदर ऐड किया है। तो अगर आप डब्बे का यूज़ करते हैं तो शान का जो गरम मसाला होता है वो बहुत ही best होता है, बिल्कुल नेचुरल लगता है। और बाकी मैंने ट्राई किए थे एक दो, वो उनका जो है ना इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता मसालों का। तो अब मैं इसका जो है ना तड़का तैयार कर लूँगी दाल का दाल का। तो दाल का तड़का मैं देसी घी के अंदर लगाऊँगी। तो देसी घी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी एक चौथाई कप।
आप इसकी जगह मक्खन ले सकते हैं, बाज़ारी बटर जो मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर फ्रेश मक्खन है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और बटर और मक्खन सेम ही होता है, एक ही चीज़, बस ये है कि वो जो बाज़ार का होता है वो नेचुरल नहीं होता। तो कोशिश ही कीजिएगा कि घर की चीज़ें इस्तेमाल किया करें। ये जो देसी घी है मेरा घर का बना हुआ है। तो देसी घी जब है गर्म हो जाए, आपने इसके अंदर वन टीस्पून फुल भर के साबुत सफ़ेद ज़ीरा ऐड करना है और इसको हल्का सा फ्राई करना है आपने ज़ीरे को। अब मैंने यहाँ पे होल चिली ली है, यानी कि रेड साबुत गोल मिर्चें ली हैं, पाँच से छः, ये ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी मिर्चों को। तो ये जो तड़का लगाएंगे हम दाल के ऊपर, इसका भी बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आता है हमारी दाल के अंदर। तो इससे दाल की खूबसूरती भी आ जाती है। वैसे तो जो ऑयल पहले ऐड किया था वो बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा था, तो जब ऊपर तड़का लगता है दाल के तो वो बहुत ही प्यारी लगती है। तो अब मैं इसको प्यारी सी कढ़ाई के अंदर डिश आउट करके आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। तो प्यारी सी गार्निश किया करें, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं खाने, जितने अच्छी उसकी आपने आ, उसको खूबसूरती देनी है, धनिया डालें और मतलब जितना प्यारा लगेगा खाना और उतना ही ज़्यादा मज़े का लगेगा। मैंने हमेशा आपसे कहा है कि खाने के जायके के साथ साथ उसकी खूबसूरती भी देखा करें। अगर खूबसूरती नहीं होगी तो खाना खाने का दिल नहीं करेगा। ये देख सकते हैं आप दाल जो है कितनी ज़बरदस्त देखने में लग रही है और कितनी ब्यूटीफुल। अब मैं इसके ऊपर जूलियन कटी हुई अदरक की गार्निश करूँगी। साथ ही इसके ऊपर मैं हरी मिर्चों की गार्निश करूँगी। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप उसकी गार्निश भी कर सकते हैं। तो लीजिए, बहुत मज़ेदार dhaba style दाल फ्राई हमारी तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Recipe पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।